हेलो बच्चों, वेलकम टू दिस वीडियो। इस वीडियो में हम लोग कंटिन्यू करेंगे 2021 के PYQ solving for the chapter electromagnetic induction, short में हम EMI बोलते हैं इसको। सो ऑलरेडी हम लोगों ने मैक्सिमम चैप्टर्स फिजिक्स के 2021 के PYQ सॉल्व किए हैं, ओनली EMI and AC circuits के बाकी है। सो वो मैं आपको कंप्लीट करने वाला ये दो दिन में। So please try to watch all these recordings. इन सब की मैंने एक प्लेलिस्ट बना के रखी है फिजिक्स की, जिसमें आपको सारे चैप्टर्स के 2021 के PYQs के MCQ सॉल्विंग की वीडियोस मिल जाएगी। और डिस्क्रिप्शन में दिया है टॉप पे, या और आपको मेरे टेलीग्राम चैनल में भी प्लेलिस्ट की लिंक मिल जाएगी। Okay, subscribe my YouTube channel and for all the PYQ solving. Okay, let's start today session. So already यहाँ पे मैंने फॉर्मूलेस की लिस्ट आपको दे के रखी है, आप इसे देख सकते हैं। ये सारे चैप्टर्स में ये सारे पीडीएफ भी मैं आपको टेलीग्राम चैनल या मैंने जो PYQ उसके ड्राइव लिंक प्रोवाइड किया उसमें दे दूँगा, आप देख सकते हैं। ठीक है, so let's start with the first question. So two conducting wire loops are concentric and lie in the same plane. The current in the outer loop, आपका ये दो कॉन्सेंट्रिक लूप्स है। Current in the outer loop क्या बोल रहा है, it is a clockwise, a clockwise a current in outer loop and increasing with the time, current continuously increase हो रहा है। पूछ रहा है कि induced current in the inner loop क्या होगा। सी यहाँ पे आउटर लूप में क्लॉकवाइज है तो इनर लूप में क्या होगा, करंट इंड्यूस होगा, और आउटर लूप में जो करंट है कंटिन्यूसली चेंज हो रहा है। तो इसका क्रॉस जो मैग्नेटिक, आपको पता रहेगा कि जब भी करंट फ्लो होता है तो चारों ओर मैग्नेटिक फील्ड जनरेट होता है। ये मैग्नेटिक फील्ड भी कंटिन्यूसली ये जो इनर कॉइल है उसके साथ लिंक है और वो कंटिन्यूसली चेंज हो रहा है। सो, आपको यहाँ पे सेकेंड कॉइल के लिए आपका EMI electromagnetic induction Faraday's law, Faraday's first law apply होगा। Magnetic flux link with inner coil changes continuously. So एक इसमें करंट इंड्यूस होगा और ये जो करंट इंड्यूस होगा उसका डायरेक्शन बाय लेंज लॉ आपको मिलेगा, जो कि जो करंट उसको प्रोड्यूस कर रहा है उसके अपोजिट होगा बाय द लेंज लॉ। इसलिए यहाँ पे जो डायरेक्शन रहेगा करंट का वो क्या रहेगा, anti clockwise by Lenz law. Okay, so ये ध्यान में रखना, बाय लेंज लॉ करंट का direction will be, induced current का direction is such that it opposes the external magnetic field जो उसको प्रोड्यूस कर रहा है। ठीक है, next, a straight conductor of length, ये मीटर दिया है 0.6 मीटर, स्मॉल एम है, is move with a speed a V दिया है आपको, परपेंडिकुलर टू मैग्नेटिक फील्ड आपको बी दिया है। सो इंड्यूस्ड ईएम का फॉर्मूला क्या होता है स्ट्रेट कंडक्टर के लिए वी एल बी, और एक रोटेटिंग कंडक्टर के लिए फॉर्मूला होता है बी एल बी। वही वी को आप एल ओमेगा लिख दिखते हो तो आपका फॉर्मूला हो जाता है, ये आएगा इस, इसका ही फॉर्मूला आएगा। ये रोटेटिंग कंडक्टर के लिए जिसका एक एंड फिक्स रहता है रोटेट कर रहा है। यहाँ पे क्या है, पूरा कंडक्टर ही मूवमेंट कर रहा है। ओके, सो इसलिए बी एल बी। सो बी आपको कितना दिया हुआ है यहाँ पे 1.2, एल इज गिवन 0.6 और स्पीड कितना दिया आपको 10। सो 1.2 इंटू 6 कितना आ गया आपका 7.2 वोल्ट। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया गया है यहाँ पे, a conductor Just a second, a conductor of length 1 metre, देखो आ गया वो problem, about one of its at angular speed आपको ओमेगा दिया है एंड हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट आपको कितना दिया है B H, then E M F develop, अभी हमने किया था इसका फॉर्मूला। सो आपका फॉर्मूला क्या हो जाएगा, half B L square omega, पीछे किया था जब बस हाफ आ जाता है आपका बी एल बी रहता है फॉर्मूला, बस वी क्या होता है आर ओमेगा, बट यहाँ पे आर क्या होगा आपका लेंथ होगा, इसलिए हम वो डालते हैं, आपका फॉर्मूला फिर ये आ जाता है। हाफ बी कितना दिया point two ten S to minus four, L का स्क्वायर मतलब 1 का स्क्वायर करोगे आप, ओमेगा कितना दिया है 5, सो ये 2 और पॉइंट टू कट किया कितना हो गया point one minus four five, ये कितना हो गया आपका minus five into five, okay. और आपका ये बोल्ट, सो आप यहाँ पे क्या कर दोगे और एक, अ, पॉइंट खींच के माइनस सिक्स करोगे और इसको क्या कर दोगे 50 माइक्रो बोल्ट, ठीक है। So D is the correct answer. 32, अ, क्या दिया गया है, in a step down transformer out of the following which quantities increases in the secondary coil. Step down, step down का मतलब क्या होता है, आप इनपुट में जो भी वोल्टेज लगाते हो और आउटपुट में जो वोल्टेज मिलता है वो इनपुट से कम हो, सॉरी वो इनपुट से क्या होता है कम होता है, ओके। सो ये वोल्टेज कम है तो करंट क्या रहेगा यहाँ पे, क्योंकि जो पावर रहता है वो input power and output power approximate same होना चाहिए। सो करंट आपका जो इनपुट पे रहेगा वो लेस देन रहेगा current then output. So step down में आपका वोल्टेज कम रहता है आउटपुट पे, बट करंट ज़्यादा होता है। So quantity increases in secondary coil, so ये प्राइमरी कॉइल में वोल्टेज ज़्यादा रहेगा, करंट कम रहेगा, और सेकेंडरी कॉइल में वोल्टेज कम रहेगा, करंट ज़्यादा रहेगा। So correct answer will be इसका सी। नेक्स्ट 38, यहाँ पे क्या दिया गया है, a length two five zero two five zero zero metre is kept in east west direction at a height of 10 metre. एक आपका वायर रखा हुआ है at a height of 10 metre पे, ओके। और आपका it falls freely on the ground then the current induce, ये वायर है और आपका यहाँ पे अर्थ का मैग्नेटिक फील्ड रहेगा जिसमें ये वायर आपका जो है गिर रहा है, फॉल कर रहा है। सो आपका जो ई एम एफ इंड्यूस का फॉर्मूला होता है, आपको क्या पूछने हुआ करंट इंड्यूस्ड। सो पहले तो करंट इंड्यूस से पहले आपको ई एम एफ इंड्यूस का फॉर्मूला निकाल, ई एम एफ निकालना पड़ेगा, बाद में ही आप करंट इंड्यूस लगा सकते हैं ई बाई आर. उससे पहले आपको यहाँ पे वेलोसिटी नहीं दी गई, वेलोसिटी कोई भी चीज़ जो फ्रीली फॉल कर रही है उसके लिए आप V square equal to U square plus two A S formula आता है। वी आपका यहाँ पे क्या रहेगा निकालना है, यू क्या आपका 0 रहेगा, ए क्या रहेगा आपका प्लस जी और एस क्या रहेगा एच। सो आप पहले वी निकाल लो टू जी एच, यहाँ पे, यहाँ पे आप डायरेक्टली डाल दो B L B two G H और यहाँ पे डायरेक्टली आपका ई क्या हो गया B L two G H divide by R, सब साथ में ही कर लो, क्यों अलग अलग करना। बी कितना दिया है आपको two into ten S to minus five, length कितना दिया है आपको 2500 और जी कितना दिया है आपको 10, हाइट कितना दिया है आपको 10, Okay, and R कितना दिया, ट्वेंटी फाइव रूट टू, ठीक है। सो ये टेन टेन है, एक टेन बाहर आ जाएगा और ये रूट टू कैंसल। सो यहाँ पे ये twenty five into two, okay twenty five इधर भी कट जाएगा, इधर हंड्रेड बचा, टू इंटू माइनस थ्री और इधर से एक टेन बाहर निकला, कितना हो गया टू इंटू माइनस टू, कितना आंसर हो गया ये B, zero point zero two ampere. Next question, A long solenoid carrying current produces a magnetic field B along its axis. If the number of turns, आपका सोलेनॉइड जो along the axis magnetic field produce का फॉर्मूला क्या होता है, म्यू नॉट एन आई, ठीक है। If number of turns per centimeter is double, इसको डबल किया, ठीक है, and current is made one third, इसको वन थर्ड किया, ओके, ये मेरा वन है। The new value of magnetic field, इसको डबल किया और इसको वन थर्ड किया, two by three mu naught N I, ये आपका ओरिजिनल था, two by three B one, so B two equal to ये करेक्ट आंसर आपका क्या हो गया, D. Next question, wire length resistance R falls from a height L in the horizontal magnetic field B, the current through the wire. ये सेम क्वेश्चन प्रॉब्लम के साथ अभी हमने किया था। सो अपने को ई निकालना है पहले, फिर बाद में आपको आई निकालना है, ई बाय are, और उससे भी पहले आपको क्या निकालना है यहाँ पे वी निकालना है। वी हमने कैसे निकाला था, आपने अभी, अभी हमने कुछ देर पहले किया था। सो वी स्क्वायर ये जीरो होगा इनिशियल, और आपको हाइट कितना दिया लिख के एल, वी क्या हो गया आपका root two G L. So यहाँ पे आप डालोगे ये वी के फॉर्मूले को और यहाँ पे फिर आप पुट कर दो आप सीधा V L equal to root two G L upon R. So correct, यहाँ पे आपका लेंथ जो है ये कैपिटल एल दिया हुआ है। सो आपका करेक्ट आंसर यहाँ पे क्या होगा, by R, correct answer will be A, ठीक है। Next question, three pure conductors each of induction six henry are connected as shown in figure. So जो ये इंडक्टर का जो सीरीज इन पैरेलल रहता है वो सेम रहता है जो रजिस्टर, क्योंकि इंडक्टर का कॉइल रहता है और कॉइल का रेजिस्टेंस होता है। ये जो कॉम्बिनेशन रहता है आप ये हमेशा पैरेलल रहता है, ध्यान में रखो। इफ यहाँ पे भी इंडक्टर दे दिया तो व्हीटस्टोन ब्रिज बच जाता है, ओके। जब भी आपको ऐसा कॉम्बिनेशन दिखे उसका मतलब क्या होता है, तीनों पैरेलल में है, तीनों क्या है, पैरेलल में है। सो आपका जो इक्विवेलेंट, अ, इंडक्शन हो जाएगा one upon L one, one upon L two, one upon L three. So ये क्या हो जाएगा, one by six, one by six, one by six, कितना हो जाएगा सबका basis same, one plus one plus three by six, one by two. So आपका एल इक्विवेलेंट क्या आ गया, L equivalent equal to two henry. Correct answer will be D, ठीक है। Next question, क्या दिया यहाँ पे, uh, the north pole of a long horizontal bar magnet is moving towards the closed circuit consisting of coil. आपका नॉर्थ पोल को हम लोग इधर मूव करें towards coil. The direction of induced current. So जब भी नॉर्थ पोल को यहाँ पे मूव करेंगे magnetic flux link with the this close path will change. So यहाँ पे जो आपका ई एम एफ इंड्यूस होगा वो और, और करंट इंड्यूस होगा वो ऐसा रहेगा such that it opposes the external field. So यहाँ पे नॉर्थ पोल है तो यहाँ पे भी क्या बनेगा, नॉर्थ पोल ही बनना चाहिए। तो नॉर्थ पोल के लिए करंट का देखो, ये नॉर्थ पोल का करंट का डायरेक्शन क्या होना चाहिए, एंटी क्लॉकवाइज। ये इन देखो, उस इन को मैंने यहाँ पे रिफ्लेक्ट किया, तो आपका करंट का डायरेक्शन क्या होना चाहिए, एंटी क्लॉकवाइज। ठीक है, ये आपने पढ़ा रहेगा एक्सपेरिमेंट जो भी फराडे के रहते हैं उसमें। ठीक है, यदि नॉर्थ पोल को मैं दूर लेके गया तो यहाँ पे साउथ पोल बनना चाहिए, क्योंकि जो भी वो मूवमेंट कर रहा है यहाँ पे नॉर्थ पोल बनेगा तो ये by Lenz law this north pole will oppose this magnet and उसको बैक करेगा उसका ओरिजिनल पोजीशन पे। Okay, next question, uh, question number four. Question number four में क्या दिया गया है आपका, coil of radius R has N turns, coefficient of self induction of the coil will be. Okay, so first of all जो सेल्फ इंडक्शन होता है वो क्या होता है, फाई अपॉन आई। फाई क्या होता है आपका, अ, मैग्नेटिक फ्लक्स जो होता है बी इंटू एरिया होता है, और यहाँ पे आपका नंबर ऑफ टर्न्स एन बोला हुआ है, तो आप एन बी ए ऐसा लिख लो। और एक सिंगल कॉइल के सेंटर पे जो मैग्नेटिक फील्ड रहता है उसका फॉर्मूला होता है mu naught N I upon two R. इसको पुट कर दो यहाँ पे बी की जगह पे। सो आपका क्या हो जाएगा, L equal to N A I ऐसे ही बचा, बी की जगह पे आपने डाला mu naught N I upon two R. So क्या फॉर्मूला हो जाएगा आपका, और आपको आई थिंक एरिया को डालना पड़ेगा pi R square. I think, uh, area क्या हो गया आपका, just a second, oh yes, area को आप यहाँ पे क्या डाल दो, पाई आर स्क्वायर, ये जो आपका एरिया दिया है I mu naught N I upon two R. So आपका आंसर क्या होगा यहाँ पे, R R cancel, mu naught N square pi R by two. यहाँ पे देखो आर आर कैंसल, क्या बचा, केवल पाई आर बचा, एन स्क्वायर हो गया और आई। करेक्ट आंसर यहाँ पे क्या हो जाएगा आपका, mu naught N square pi R by two. इसका आंसर क्या हो जाएगा, C. Okay, next question, a wire of length 1 metre is moving at a speed of, uh, 2 metre per second. आपको ये लेंथ दिया है, स्पीड दिया है, मैग्नेटिक फील्ड आपको दिया है, The ends of wire are joined to a resistance of 6 ohm. Rate with which work is being done to keep the wire moving at that speed. So rate at which work मतलब आपको पावर बोला है। पावर का फॉर्मूला क्या होता है आपका, यहाँ पे पहले तो EMF इंड्यूस आप निकाल लोगे वी एल वी से, ठीक है। फिर आपको पावर निकालना है तो पावर और ई दिया और आर भी दिया है। So V square by R होता है, आपने पढ़ा रहेगा। और वी क्या है यहाँ पे E square by R. So E का वैल्यू डालोगे, ई कितना आ रहा है आप निकाल लो यहाँ पे, बी एल बी क्या दिया है आपको, बी कितना दिया गया है आपको, पॉइंट फाइव, आपको एल कितना दिया 1 और ये 2 कितना आ गया आपका, ये 1 आएगा। सो 1 स्क्वायर और आर कितना दिया गया है आपको 6, सो आपका 1 by six watt will be the correct answer, ठीक है। Next question, if current flowing in a coil is reduced to half of its value, the relation between the new energy and original energy stored in coil. So coil में जो एनर्जी स्टोर्ड होता है उसका फॉर्मूला क्या होता है, हाफ एल आई स्क्वायर, ठीक है। आपका यहाँ पे, अ, एनर्जी बोल रहा है और आपका चेंज क्या कर रहा है यहाँ पे, करंट, करंट चेंज कर रहा है। Okay, so E is proportional to what, I square. So आपका ई टू न्यू बोला है ना, तो आपका I two by I one, जो न्यू बोल रहा है कि आई टू क्या है, half of of I one है, हाफ का स्क्वायर कितना हो गया one by four. So E two क्या हो गया आपका E one by four. So यहाँ पे आपका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, ए। ओके, सो इस तरह हम लोगों ने अप्रॉक्सीमेट 12 क्वेश्चन सॉल्व किए EMI के। रिमेनिंग जो क्वेश्चन है हम लोग नेक्स्ट सेशन में सॉल्व करेंगे। And before ending the session please subscribe my YouTube channel and join the Telegram group to get all the notes, and follow me on Unacademy and watch my all free record 90 record 90 hours recording of MHTCET preparation, uh, including 11 12 syllabus. सबका मैंने चैप्टर वाइज लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया, आप सारी रिकॉर्डिंग देख सकते हैं, ठीक है। Please subscribe my YouTube channel and join the Telegram group. Thank you for this video. Next session में मिलते हैं।